हाय फ्रेंड्स, मेरी क्लास में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं कविता। आज की वीडियो में हम आपको nighty बनाना बताएंगे, जिसके लिए हमने ढाई मीटर कपड़ा लिया है। इसी में से हम आपको फुल लेंथ की और एकदम लूज nighty बनाना बताएंगे, यानी कि जो खुली nighty होती है। ये क्रेप का फैब्रिक है और ये हमने ढाई मीटर लिया है। अगर आप हेल्दी हैं तो आप तीन मीटर फैब्रिक लें। तो यहाँ से देखिए ये ढाई मीटर फैब्रिक है। अभी हम क्या करेंगे, अभी हम आपको इसको रखना बताएंगे कि हम रखेंगे किस तरीके से इसको। तो देखिए सबसे पहले हम लंबाई देख लेते हैं nighty की। जैसे कि हमें अपनी जो nighty की लंबाई रखनी है वो वो जैसे कि हमारी 52 बैठ रही है, ठीक है, लेकिन हम इसमें से 52 नहीं लेंगे, हम एक इंच कम करके लेंगे और एक इंच हम एक्स्ट्रा रखेंगे मार्जिन के लिए। अगर आपकी हाइट कम है तो आप इसमें लंबाई कम रखें, आपकी जैसे 40 है, 42 है, जितनी है आप हाइट के अनुसार इसको रखें। लेकिन nighty तो बिल्कुल फ्लोर लेंथ तक यानी कि बिल्कुल लॉन्ग होती हैं। अब देखिए कपड़े को ऐसे चार तह में बिछा लेंगे। ये देखिए हम किस तरीके से बिछा रहे हैं कपड़े को, बिल्कुल हमने किनारी से किनारी मिला दी है। ये देखिए हमने कपड़े को अर्ज में बिछाया है। ये देखिए अब हमने बिछा लिया है। आप देख तो देखिए चार तह में है कपड़ा। बंद की साइड से हम गला लगाएंगे, खुले की साइड से आर्म होल यानी मुड्ढे लगाएंगे, ठीक है। किनारी से किनारी मिला के बिछा लेना है। अब यहाँ से हम अपना शोल्डर ले लेते हैं सेवन इंच पे, ठीक है। अब यहाँ से जितना भी है उसका आधा लेना है। अब हम यहाँ से आर्म होल के लिए निशान लगाएंगे साढ़े सात इंच पे। साढ़े सात पे हम इसलिए ले रहे हैं क्योंकि nighty हल्की सी लूज रहती है। और देखिए जितनी भी छाती है उसका चौथा हिस्सा निकाल के और उसमें आपको तीन इंच एक्स्ट्रा लेना है। अगर ज़्यादा लूज पहनना पसंद करती हैं तो आप चार इंच लें, मैंने तीन इंच लिया है। अब यहाँ से मैं करीबन नौ इंच नीचे कमर के लिए निशान लगाऊंगी, nighty में लग रहा है ये निशान। अब यहाँ से और देखिए कमर में तो कमर के लिए जितनी भी आपकी कमर है उसमें आप तीन इंच ज़्यादा लें, ठीक है। यहाँ से हम गोलाई दे देंगे। जो पीछे वाला आर्म होल होगा उसमें डेढ़ इंच पे और जो आगे वाला आर्म होल होगा उस पर एक इंच पे। और बस यहाँ से हम ऐसे आर्म होल की साइड से गोलाई दे देंगे। देखिए ये हमने गोलाई दे दी और इसको भी हम ऐसे मिला देंगे। तो ये दोनों गोलाई हमारी हो गई हैं। अभी हम क्या करेंगे, हाफ इंच का तीरा यहाँ से हम डाउन कर देंगे इस तरीके से। अब यहाँ से गले की चौड़ाई रखेंगे हम थ्री इंच पे और जो गले की लंबाई है वो हम रखेंगे यहाँ से छः इंच, छः से साढ़े छः तक आप रख सकती हैं। मैंने साढ़े छः इंच के बराबर रखी है, आधा इंच मेरा तीरे में जाएगा जब सिलाई होगा। और ऐसे वी नेक में मिला देंगे। आप गोल भी बना सकती हैं, वैसे nighty में वी नेक ज़्यादा रहता है। और देखिए अगर पीछे का रखना चाहती हैं तो पीछे का सेम ही होगा, वैसे हम अलग से बताएंगे आपको, लेकिन इसमें हम हल्का सा आपको मार्क करके दिखा रहे हैं। तीन इंच चौड़ाई और तीन इंच लंबाई, तीन बाई तीन का गला होगा पीछे का। अभी आपको क्या करना है, अभी देखिए जो आपको ये नीचे से कपड़ा दिख रहा है यहाँ से कुछ नहीं करना है, बस यहाँ से इसको ऐसे मिला देना है नीचे तक। ये देखिए ये हमें पूरा मिला देना है और उसके बाद यहाँ से हम करीबन दो इंच का कर्व दे देंगे ताकि कोना ना निकले और यहाँ से इसको बराबर कर देंगे। ये nighty की बहुत सिंपल सी कटिंग है, इससे हर कोई बना लेगा। अब देखिए हल्का सा हम इसमें जैसे यहाँ से तो कटिंग होगी, थोड़ा सा मार्जिन ले लेंगे, करीबन एक सवा इंच का मार्जिन थोड़ा सा हटा के निशान लगा देंगे। ये एक इंच का लिया है मैंने और बस नीचे से ही लिया है, कमर वाली साइड से नहीं लेना है आपको। यहाँ से लेना चाहती हैं तो थोड़ा बहुत ले सकती हैं, बाकी यहाँ से ज़्यादा लें जहाँ से हमारे पैर यानी कि हमारी थाई होती है वहाँ से थोड़ा सा एक्स्ट्रा ले लें। अब पूरी ड्राफ्टिंग हो गई है, अब इसकी कटिंग कर लेते हैं। तो कटिंग का मेथड भी यही होगा, जैसे ड्राफ्टिंग है वैसे ही हम इसकी कटिंग करेंगे। तो देखिए हम सबसे पहले तो यहाँ से देखिए हम आर्म होल की साइड से पीछे वाले की साइड से कटिंग कर रहे हैं और इस कटिंग को हम नीचे तक लेके आएंगे और कपड़े को साथ के साथ हम फोल्ड भी करते रहेंगे। ये देखिए इसको साथ के साथ फोल्ड करते रहेंगे हम। और आप चाहें तो इस nighty को रियॉन से, कॉटन से भी बना सकती हैं, कॉटन से भी बहुत अच्छी बनती है और गर्मियों के लिए सबसे बेस्ट है ये। और nighty की ज़रूरत तो हर लेडीज़ को पड़ती है, तो आप घर में इजीली अपने लिए बना सकती हैं। तो यहाँ से जो एक्स्ट्रा हमने निशान लगाया था इसको भी हम कट करके निशान अलग कर देंगे, जो वेस्ट फैब्रिक है हमारा। तो ये हो गया कटिंग हमारा। तो देखिए हमारे पास ये कटिंग हो गया। अब इसके शोल्डर को कटिंग कर लेते हैं, यानी कि तीरा को थोड़ा सा जो हाफ इंच का डाउन किया था हमने। अब इसमें से एक पार्ट को तो अलग कर देंगे, पीछे वाले पार्ट को, और आगे वाले पार्ट को फिर से बिछा लेंगे हम और इसमें हम गले की कटिंग कर लेंगे। ये पीछे वाला गला होगा, सॉरी आगे वाला गला होगा, पीछे वाले को अलग कर दिया। पहले आर्म होल की कटिंग कर लेते हैं और फिर गले की, पीछे वाले का हम अलग बनाएंगे। तो ये हो गया। अभी एक पार्ट को हम साइड में रख देंगे। तो देखिए ये फ्रंट पार्ट हो गया हमारा तैयार। अब जो हमारा पीछे वाला पार्ट है उसको हम बिछाएंगे दो फोल्ड में और उसके गले के लिए निशान लगाएंगे। अच्छे से आर्म होल से आर्म होल मिला के लगाना है निशान। तो देखिए यहाँ से अब हम जो चौड़ाई है वो थ्री इंच पे लेंगे और जो लंबाई है वो भी थ्री इंच पे ही लेंगे। आप इससे कम ज़्यादा कर सकती हैं, लेकिन इससे ज़्यादा ना करें। अब इसको हम एक बॉक्स बना के और हल्की सी गोलाई डाल देंगे इसमें। ये देखिए ये हमने गोलाई दे दी। अब हम यहाँ से कटिंग कर देंगे पीछे वाले पार्ट की भी। तो देखिए ये हो गया हमारा पीछे वाला गला कट के तैयार। ठीक है, अभी हमें क्या करना है कि जो हमारा एक कपड़ा बचा था उसमें से हम बाजू की कटिंग कर लेते हैं। तो बाजू के लिए देखिए ये दो फोल्ड, ये चार फोल्ड है कपड़ा, यानी कि डबल है ये। हमने चार तह में रखा था तो ये भी चार तह में ही है। तो ये जो बंद की साइड है वो इधर की साइड है जहाँ पे मैं बता रही हूँ आपको, और खुले की साइड हमारी उल्टे हाथ की साइड है, ठीक है। सीधी हाथ की साइड हमारी जो हमारा राइट हैंड है वहाँ पे बंद साइड है। अब हम क्या करेंगे, एक निशान लगा लेंगे नाइन इंच पे। नाइन इंच पे हम इसलिए लगा रहे हैं क्योंकि हमने अब की बार एक्स्ट्रा फैब्रिक लिया है उसमें तीन इंच, और बाजू की जो लंबाई होगी वो छः इंच होगी। आप इसे स्लीवलेस भी बना सकते हैं। खुली वाली साइड से तीन तीन इंच पे निशान लगाएंगे और यहाँ से गोलाई दे देंगे। बंद वाली साइड से ला के खुली वाली साइड को गोलाई डाल देंगे इस तरीके से। और नीचे से भी इसे ज़्यादा फिटिंग ना करें तो यहाँ से हम दो इंच ज़्यादा लेके और ऐसे कट कर देंगे। तो देखिए बाजू वैसे नॉर्मल की तरह कटेगी, आप चाहें तो इसमें बिना बाजू का रख सकती हैं, आप चाहें तो इसमें पूरी बाजू रख सकती हैं। तो जितना कपड़ा बचा था वो हमने ढाई मीटर पूरा ही यूज़ कर लिया है। तो देखिए दो बाजू हमारी आ गई हैं। अब फ्रंट के लिए हम इसमें शेप दे लेते हैं। पहले इन दोनों बाजुओं की सीधी साइड मिला लेंगे और फिर इसे मोड़ेंगे, ऐसे मोड़ लेना है इसको। और फिर यहाँ पे हम करीबन आधा इंच का ऐसे कर्व के लिए निशान लगा देंगे आगे वाली साइड के लिए, और इसकी ओपन करके कटिंग कर देंगे। तो देखिए यहाँ से हमने कटिंग कर दी है। अभी हम क्या करेंगे कि अभी हमारा जो ये वाला कपड़ा बचा है इसमें से एक तो तिरछी पट्टियाँ कट कर लेंगे गले के लिए जो पीछे वाला है। और देखिए जैसे कि आप, मैं आपको एक तरीका बताती हूँ, अगर आपके पास कपड़ा बच रहा है तो आप बिना पट्टी कट करे भी ऐसे रख के बना सकती हैं। तो मैं आगे वाले को बताती हूँ क्योंकि उसका वी नेक है तो वो किस तरीके से करना है। तो देखिए आप इसको अपने जो आपका पार्ट है उसको रख लीजिए आगे वाले को, और जो आपका ये कपड़ा बचा है इसको इसके ऊपर ऐसे रख लीजिए। ये देखिए यहाँ से रख लिया हमने, और एक्स्ट्रा होना चाहिए लगभग एक एक डेढ़ डेढ़ इंच के बराबर, और बस यहाँ से कट करके इसको एक पीस में कन्वर्ट कर लीजिए। तो ये हो गया हमारा। तो यहाँ से देखिए हम बिना पट्टी से ही, मतलब इसमें हम कोई भी पट्टी बुकरम का यूज़ नहीं करके भी इसको बना सकते हैं। बस इसको ऐसे इसके ऊपर उल्टा रखना है और करीबन हाफ हाफ इंच के बराबर ऐसे सिलाई लगानी है। वो तो हम सिलाई के टाइम आपको खैर सब कुछ समझा ही देंगे। और इसको बस पलट देना है। बहुत अच्छा गला बन के तैयार होता है। अगर आपके पास सेम फैब्रिक भी नहीं बचा है तो आप कोई और फैब्रिक से बना सकती हैं। कटिंग तैयार है। स्टिचिंग का भी वीडियो अगली बार मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। वीडियो देखने के लिए।